बेस्ट स्मार्ट वाच अंडर 3,000 रुपीज इन 2023 देखो 3,000 के बजट में आपको स्मार्ट वाचिस के ओरमस 20 से 25 डिफरेंट डिफरेंट आपशन्स मिलती हैं लेकिन क्या इन सबी में से हर एक स्मार्ट वाच को बाया करना चाहिए बिल्कुल नहीं तो इतनी सारी स्मार्ट वाचिस को साइट पे गरके न मैं आपको सिरफ 5 सबसे बढ़िया स्मार्ट वाचिस के बारे में बताऊंगा जो कि आपके लिए सबसे बेस्ट आप्शन रहेंगी इन 5 स्मार्ट वाचिस में आपको Bluetooth Calling Long Lasting Battery Backup एकदम बढ़िया डिस्प्ले कुछ तो इसमें एमोलेड डिस्प्ले वाली वाचिस भी है और साथ में एकदम बढ़िया बिल्कॉलिटी मिलती है पांच दिन का बैटरी बैकप आपको नॉर्मल उसेज पर इजली मिल जाता है और Bluetooth Calling आउन करने पर एक से दो दिन का बैटरी बैकप आपको मिल जाता है और अराउंड दो घंटे के अंदर स्मार्ट वाच फुल चार्ज हो जाती है 1.78 इंचेज की एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है स्क्वार शेप में आती है 368 बाइ 448 पिक्सल्स सिलिकॉन के रिप्लेसेबल स्टैप से मेटल बॉडी वाली स्मार्ट वाच है फुली मेटलिक बॉडी मिल जाती है देखो मेटल बॉडी होने के कारणा इसके जो डियूरिबिल्टी एंड बिल क्वालिटी है वो काफी जाता बढ़ जाती है ब्लुटूथ कॉलिंग के साथ या IP68 रेटिंग मिल जाती है और इसके जो अडिक्शन फीचर्स है उसको चेक करें तो 100 से भी जादा आपको sports modes मिल जाती है TWS pairing को ये smartwatch support करती है calculator मिल जाता है और इसके अदर आपको internal storage मिल जाती है 128 MB calls को आप reject कर सकते हो, dial कर सकते हो and even calls को shift भी कर सकते हो अपने phone पे sensors इसके अदर सारे दे रखे हैं ये सब कुछ आपको smartwatch के अंदर मिल जाएगा wake up gesture के साथ ही all notifications के alert भी आपको इसके अंदर मिल जाती है बहुती बढ़िया smartwatch है, काफी अच्छी rating है इसके amazon पे do consider this one, best filing का आपको description box में मिल जाएगा अगली smartwatch है beat xp वेगा देखो आप में से जिसी भी round dial के अंदर smartwatch जाएगे न तो ये आपके लिएक दो में perfect option रहेगा metallic frame दिया गए इसके अंदर तो इसकी भी durability काफी बढ़िया हुजाती है and design इसका काफी जादा attractive है and actual में इसी budget के अंदर आपको ऐसी बहुती कम smartwatches मिल जाती है जिसके अंदर आपको AMOLED डिस्प्ले दे रखी हो इसके अंदर आपको वो मिल जाएगी 2700 रुपीज का current price है 280 mh की battery capacity है 7 दिन का battery backup आपको normal usage पे मिल जाएगा 1008 के साथ 1.43 इंचिस की AMOLED डिस्प्ले मिल जाती है round shape में आती है smartwatch 466 x 466 pixels silicon के replaceable straps है metal body वाली smartwatch है Bluetooth version 5.2 दिया गया है Bluetooth calling के साथ ही IP68 rating इसके अंदर भी आपको सारे additional features मिल जाती है 100 से भी जादा sports modes है and 100 से भी जादा cloud based and customizable watch faces की support मिल जाएगी आपको Find my phone के साथ ही camera और music दोनों को control कर सकते हो एक multifunction rotatable button मिल जाएगा आपको site पे बहुत ही बड़िया लगती है दिखने में smartwatch go for it best filing description box में है अगली smartwatch है noise के noise vortex देखो ये जो smartwatch है ना वो अभी recently launch हुई है and काफी बड़िया response है इसका 2800 रुपीज का current price है 240 mAh की battery capacity मिल जाती है normal usage पे 7 दिन का battery backup 2 घंटे के अंदर smartwatch full charge हो जाती है 500 nits की brightness 1.46 इंचिस की AMOLED always on display मिल जाती है ये भी smartwatch round shape वाली है 466 x 466 pixels 2.5D curved glass silicon की replaceable steps के साथ ही metal body है और इसके अंदर आपको Bluetooth का एकदम ही latest version दिया गया 5.3 तो connectivity के मामले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली Bluetooth calling IP68 rating इसके अंदर भी आपको सारे features मिल जाती है सारे sensors दे रखे है Heart rate monitoring, SPO to monitor हो गया Step के साथ ही stress and sleep monitoring भी ये smartwatch support करती है Multiple watch faces की support मिल जाती है आपको दो buttons दे रखे हैं इसके अंदर 130 से भी जादा इसके अंदर आपको sports modes मिल जाती है और उपर से ये smartwatch auto sports detection को भी support करती है Double tap to wake feature आप अपनी calls को dial कर सकते हो, receive कर सकते हो और उनका quick reply भी कर सकते हो तो ये भी smartwatch आपने ज़रूर consider करनी है वानो दी best selling smartwatch है Go for it, best spelling description box में है अभी तोड़ा दियां दो, देखो अगर आपको अंडर 3000 के budget में inbuilt GPS फाली smartwatch ही है न तो आप noise की pro 4 GPS को भाई कर सकते हो 3000 के budget में सिर्फ यही एक smartwatch है जिसके अंदर आपको GPS दिया गया है एक तमी popular series वाली smartwatch है तो GPS के लिए आप उसे consider कर सकते हो best spelling description box में है Now this is firebolt quantum दिखने में ये smartwatch totally luxury smartwatch लगती है तीन इजार उपेश का current price है साधे दीन सो एमेश की battery capacity होगी साथ दिन का battery backup मिल जाएगा आपको नॉर्मल उसेच पे and Bluetooth calling on करने पे दो दिन का battery backup आपको smartwatch के अंदर easily मिल जाता है from 0 to 80% इसकी जो battery है ना वो सिर्फ एक घंटे के अंदर charge जाती है 1.28 इंचिस की एशी डिस्पले round shape में आती है smartwatch 240 by 240 pixels देखो metal के steps के साथ ही आपको metal की body मिल जाती है Bluetooth version 5.1 दिया गया Bluetooth calling के साथ ही IP67 rating इसके अंदर आपको movable dial मिल जाता है heart rate monitoring, SP2 monitor, step के साथ ही distance and sleep monitoring को भी ये smartwatch support करती है female cycle के साथ ही blood pressure monitoring and breathe training को भी smartwatch support करती है 100 आपको sports modes मिल जाती है and 100 से भी ज्यादा cloud based watch faces wake up gesture, listen कर सकते हो, music and camera भी control कर सकते हो 128 MB इसके अंदर memory मिल जाती है inbuilt, dial and receive कर सकते हो calls को and जितने भी आपको contacts हाना वो sync भी हो जाती है and इसके अंदर आपको TWS connection का भी option दिया गया तो ये भी smartwatch एकदमें बढ़ी है बहुत ही different से look है इसकी, go for it best by link description box में है now this is bold striker bro and मेरे recording ये smartwatch 3000 के price point पे सबसे best smartwatch है देखो एक तो इसका price कम है 2500 रुपीज में आपको ये smartwatch मिल जाती है metal के straps के साथ and 2300 रुपीज में silicon के straps now battery backup तो देखो normal usage पे 7 दिन का battery backup आपको easily मिल जाएगा and bluetooth calling on रखने पे 2-3 दिन तक ये smartwatch easily चल जाती है 1.43 इंचिस की AMOLED display मिल जाती है 466 x 466 pixels 2D curved glass है, 60 Hz का refresh rate दिया गया metal होने के बावजुद भी इसका जो weight है ना that is only 60 grams में IP67 दिया गया वाच में उसके बाद sensors इसके अंदर सारे दियर रखे है heart rate monitoring हो गया, speed monitor हो गया blood pressure and sleep monitoring वगयरा सब कुछ एकदम भी बढ़िया से operate होता है दो physical buttons है watch में, एक तो अपना crown button हो गया rotating and जो नीचे की जरब button है वो sports modes के रिए dedicated है sports modes की बात करें तो इसमें आपको सारे sports modes मिल जाते है बढ़िया से calling होती है, इसके अंदर inbuilt speakers है और एक और चीज़ है, देखो calls को आप phone से transfer भी कर सकते हो तो ये चीज़ भी मुझे काफी बढ़िया लगी और इस ये के साथ ही आपके जो phone का music है ना वो भी आप smartwatch से control कर सकते हो और जो आपके phone का camera है वो भी आप smartwatch से use कर सकते हो इसमें हमें 1500 से भी जादा cloud-based watch faces के option मिल जाती है देखोर simple चीज़ है कि smartwatch actually मेना अपने price के साब से एकड़म best features वाली है चाहा इसकी specification होगी build quality, display वेगरा सब कुछ आपको सब कुछ एकड़म the best मिलता है go with this one best spelling का आपको description box में मिल जाएगा तो याद इसादी best smartwatch is under 3000 रुपीज in 2023 देखोर आपने सिर्फ एक चीज़ करनी है कि आपको इन पांचों में से जो भी smartwatch बढ़िया लगती है आप उसे बाइगर लो ये पांचों की पांचों smartwatches एकड़म the best है and also one of the most selling smartwatches है but in case अगर आपकी फिर भी कोई भी क्वेरी रहेगे तो प्लीज उसे आप comment section में mention कर दे that's all for this video guys वीडियो गर आपको बढ़िया लगी तो प्लीज ज़र इसे like and share करें don't forget to subscribe to our channel guys thanks for watching the video, peace out